Hi beautiful angels, welcome to the divine family. मेरा नाम Renu है और मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग खुश होंगे, सुखी होंगे। और सबसे पहले happy birthday and happy anniversary to all of you जो आज सेलिब्रेट कर रहे हैं। May God bless you with lot of happiness, health, wealth and abundance. तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग से। क्या है Ganesha guidance, Krishna healing messages और miracle message of the day. तो सबसे पहले यहाँ पर है ओवरऑल फोकस आज आपका, फीड द काउज। यहाँ पर है बच्चों की एनर्जी, एनिमल्स की एनर्जी, हार्ट वाली एनर्जी से कनेक्ट कीजिए आज। Heart and love and compassionate वाली एनर्जी से कनेक्ट कीजिए। कुछ ना कुछ ऐसा कीजिए जो आप किसी भूखे का पेट भर सकें या फिर आप किसी के फेस पे थोड़ी सी स्माइल लेके आ सकें। तो कुछ ना कुछ ऐसा कीजिए जिससे आपकी भी हीलिंग होगी। तो ये है आप लोगों का फोकस आज के लिए। नेक्स्ट चलते हैं रिलैक्सेशन। यहाँ पर गणेशा गाइडेंस ये है कि आपको पाइल नंबर वन न्यू मून के साथ न्यू बिगिनिंग्स हो रही हैं, बहुत सारे नए साइकिल्स शुरू हो रहे हैं आपकी लाइफ में, इसलिए आपको थोड़ा थोड़ा ब्रेक लेनी है, रेस्ट देना है, अपने आप को हील करते रहना है ताकि आपको ये अपनी एनर्जीज को, अपनी माइंड बॉडी सोल की एनर्जीज को आप रिजुनेट कर सकें, रिफ्रेश कर सकें कुछ नया साइकिल और कुछ नई बिगिनिंग्स के लिए, नई अपॉर्चुनिटीज के लिए। आज के दिन है page of air, six of water, जो ये बताता है कि कोई ना कोई इमेच्योर पर्सन के साथ आपकी यंग एनर्जी के साथ कम्युनिकेशन हो सकती है। और सिक्स ऑफ वाटर, जिससे आप जो इमोशनल इमोशनल लॉस जैसी एनर्जी में, मेमोरीज में, पास्ट में जा सकते हो, लेकिन बहुत जल्दी मुझे लगता है कि आप इसको एनर्जी को रिलीज कर दोगे। तो किसी भी तरह की ये कन्वर्सेशन है या कम्युनिकेशन हो रहा है आपके आपके साथ, तो आप ज़्यादा देर इसमें रहने वाले नहीं हो, बहुत जल्दी आप इस एनर्जी को रिलीज कर दोगे या रिलीज कर देना चाहिए आपको। नेक्स्ट है यहाँ पे एनर्जेटिक मूवमेंट, जो है ईगो के साथ और लाइफ एक्सपीरियंस आर्कएंजल कैमियल के साथ। एनर्जेटिक मूवमेंट, गणेशा आपको वो रफ्तार दे रहे हैं। यहाँ पर चेंजेस चेंजेस हैं नंबर फाइव के साथ। आपकी एनर्जी में काफ़ी सारी चेंजेस दे रहे हैं, बहुत सारी आपको एनर्जी फील होगी, बहुत ज़्यादा पैशनेट एनर्जेटिक फील करोगे, लेकिन यहाँ पर आप अपनी ईगो की वजह से आपकी सोल की आवाज़ को नहीं सुन रहे हो, अपनी इंट्यूशन की आवाज़ को सुन नहीं रहे हो, जिस पाथ पे जाने के लिए आपको बोला जा रहा है। यहाँ पर एंजल है जो एक टेम्पल के पास खड़ी है, यानी कि एंजल आपको पुकार रही है एंजल की आवाज़ सुनने को, फॉलो करने के उनका पाथ आपको यहाँ पे बुला रही है, लेकिन आप इस तरफ देख रहे हो, अपनी ईगो को फॉलो कर रहे हो। तो इस ईगो में से निकलिए, क्योंकि एंजल्स आपको गाइड कर रही हैं, Divine आपको गाइड कर रहे हैं कि किस पाथ पे आपको चलना है। यहाँ पे टेम्पल बना हुआ है एंजल के पीछे, तो आपको टेम्पल के रास्ते पर, टेम्पल पाथ पर लेके जाना चाहती है, आपको अपनी ड्रीम्स को फॉलो करना सिखाना चाहती है, सही रास्ता दिखाना चाहती है, आपकी हेल्प करना चाहती है, लेकिन आप जो है अपनी ईगो में डूबे हुए हो। ये एनर्जेटिक मूवमेंट भी आपको इसीलिए दे दिया जा रहा है ताकि आप चेंजेस ला सको अपनी लाइफ में, जो आप करना चाहते हो वो कर सको। लेकिन अगर आप ईगो में, अपनी माइंड की थॉट्स में, लॉजिक रीजनिंग में डूबे रहोगे और उसी तरह से काम करते रहोगे अपने रूटीन वाला भी, तो किस तरह से आप जो है अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस को चेंज कर सकते हो। तो अपनी इंट्यूशन की सुनिए, उस Divine की आवाज़ को सुनिए और उसको फॉलो कीजिए। आप देख सकते हो ये दोनों कार्ड पर्पल कलर यानी कि इंट्यूशन को बताते हैं, और यहाँ पर आप अपनी इंट्यूशन को सुनने के लिए रेडी नहीं हो, आप अपने माइंड के साथ काम कर रहे हो अभी भी। नेक्स्ट है इनर नोइंग। यहाँ पे बहुत प्यारा मैसेज था कि आ, तुम्हें सब पता है मेरी माँ। <laughs> तो यहाँ पे ये मैसेज है गणेशा का, तुम्हें सब पता है, आपको पता है क्योंकि आपको साइंस एंड सिंबल्स मिलते हैं, नंबर्स देखने को मिलते हैं Divine की तरफ से। उन नंबर्स की मतलब को समझिए, उनके मैसेजेस को समझिए। Divine आपको भी पता है कि Divine आपके साथ है, कनेक्टेड है आपके साथ, आपको साइंस एंड सिंबल्स भेज रहे हैं, नंबर्स भेज रहे हैं कम्युनिकेट करने के लिए, मैसेजेस को समझने के लिए, ताकि आप फॉलो कर सको अपनी ड्रीम्स को। और ये आपको भी पता है, आपको भी इनर नोइंग है ये कि आप यूनिवर्स के साथ काम कर रहे हो और यूनिवर्स आपके साथ काम कर रहा है। यहाँ पे आपको रफ्तार की एनर्जी, नाइट ऑफ फायर की एनर्जी दी जा रही है ताकि फाइनली आप जो है एक्शन ले सको टूवर्ड्स your goal. यहाँ पे है एक इमेजिनरी दुनिया में आप जाने वाले हो, जो भी आपके ड्रीम्स हैं उनको फॉलो करना। यहाँ पे पुश किया जा रहा है आपको भागने के लिए, दौड़ने के लिए, रफ्तार दी जा रही है, फ्रीडम दी जा रही है आपको दुनिया को पीछे छोड़ के अपने ड्रीम्स को फॉलो करने के लिए। द ड्रीमर, फूल की एनर्जी कीजिए, एडवेंचरस एनर्जी आपको दी जा रही है। यूनिवर्स आपको आपके पीछे खड़ा है, आपके साथ है। आप जो भी ड्रीम्स हैं आपके, वो राइट Divine टाइमिंग है राइट now अपने ड्रीम्स को फॉलो करने के लिए, अपने पैशन को, जो भी आपके ड्रीम्स हैं। आप प्रोटेक्टेड हो यहाँ पर, आप देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे भी एंजल है। आप प्रोटेक्टेड हो, आपके ड्रीम्स प्रोटेक्टेड हैं। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। ये न्यू जर्नी पे निकलिए, न्यू एडवेंचर पे निकलिए। कईयों के लिए आज कुछ ट्रैवलिंग भी हो सकती है अपने काम के लिए, क्योंकि नाइट ऑफ वॉन्ड है ये, नाइट ऑफ फायर। आपको सब पता है कि क्या करना है, क्या नहीं करना है, और आपको उन जो नंबर्स एंड साइन भी भेजे जा रहे हैं उनका भी मैसेजेस आपको पता है, रिपीटेड नंबर्स जो आप देख रहे हो। तो सिंपल यहाँ पे ईगो को छोड़िए, अपनी इंट्यूशन को फॉलो कीजिए, यूनिवर्स के साथ काम कीजिए, मैसेजेस को समझिए। ये एनर्जी टू मूवमेंट, ये नाइट की एनर्जी, ये रफ्तार, ये पैशनेट, ये फायरी एनर्जी आपको अपने ड्रीम्स फॉलो करने के लिए बोला जा रहा है सिंपली। तो यहाँ पर चलते हैं, कृष्णा हीलिंग मैसेजेस देख लेते हैं आप लोगों के लिए। साल्वेशन लाइज विद इन, तो मोक्ष आप ही के अंदर है। सब आंसर्स, इंट्यूशन, आपकी इनर नोइंग, इनर पावर सब आप ही के अंदर है। आपको उससे कनेक्ट करना पड़ेगा, पीस में जाना पड़ेगा, मेडिटेट करना पड़ेगा, ताकि उस आवाज़ से, उस Divine मैसेजेस से आप कनेक्ट कर सको और फॉलो कर सको, क्योंकि ये यूनिवर्स आपके साथ काम कर रहा है, आपको आपके पीछे है, आप प्रोटेक्टेड हो, आपका साथ दे रहा है आपको अपने ड्रीम्स फॉलो करने के लिए। नेक्स्ट है the soul is healed by being with children. बच्चों के साथ, अपने पेट के साथ समय बिताइए ताकि आप अपने आप को हील कर सकें। जब आप बच्चों के साथ इनोसेंट, इनोसेंट जो एनर्जी होती है उनके साथ समय बिताते हैं तो आपकी हीलिंग बहुत अच्छे से होती है। आज के लिए आपके लिए पॉजिटिव अफर्मेशन देख लेते हैं। Even when the world around me feels chaotic, I remain rooted firmly to the ground. जितना आप इनर पीस, इनर स्ट्रेंथ से जुड़ोगे उतना आप ग्राउंडेड रहोगे, यानी कि कुछ भी सिचुएशन, टावर मूवमेंट्स आपके आसपास या कुछ भी कोई लोग बोल रहे हैं, आपको फर्क नहीं पड़ेगा। आप हिलोगे नहीं। एक जो भारी, एक नॉट भारी, एक बहुत पुराना बड़ा वृक्ष होता है, पेड़ होता है, उसकी जड़ें दूर दूर तक फैली होती हैं, उसको छोटे मोटे तूफानों से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको हिला नहीं पाते छोटे मोटे तूफान। तो इसीलिए अपनी आप की रूट्स को फर्म कीजिए, अपनी स्पिरिचुअलिटी को स्ट्रांग कीजिए, एक स्ट्रांग कनेक्शन डेवलप कीजिए Divine के साथ, ताकि आपको कोई हिला ना सके। और ये आप पॉजिटिव अफर्मेशन आज के लिए यूज कर सकते हो। चलते हैं <laughs> लास्ट सेक्शन इस video का जो है miracle message of the day. ये है सेलेनाइट हार्ट। बहुत स्ट्रांग ये, अ, सेलेनाइट जो क्रिस्टल होता है, बहुत स्ट्रांग क्रिस्टल, बहुत स्ट्रांग हीलिंग क्रिस्टल होता है।
इस क्रिस्टल से का मैसेज आज के लिए, मिरेकल मैसेज ये है आप लोगों के लिए, नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में कुछ ऐसा होगा या कोई आपको ऐसा बोल जाएगा, शायद आपको थोड़ा सा दर्द भी हो, लेकिन आपका कहीं ना कहीं हार्ट चक्रा बहुत डीपली हील होगा, जो आप एक्चुअल में फील कर पाओगे। कोई ये कम्युनिकेशन हो सकता है, कोई आपको बोल सकता है, कोई ट्रुथ आपके सामने आ सकता है। कुछ भी ऐसा होना, पेरेंट्स के साथ बात होनी, कोई पेरेंट्स इमोशनली जब you know support करते हैं, किसी ना किसी चीज़ का एहसास होना आज जो आपके हार्ट को बहुत डीपली हील कर जाएगा। तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना ये मिरेकल। तो आज पीस में जाइए, इनर स्ट्रेंथ, और अगर कुछ ऐसा होता भी है, आप सुनते हो किसी के साथ, कोई बोलता है आपको, राइट, या कोई आपको सिक्स ऑफ कप के साथ यहाँ पे कोई बात याद आ जाती है, तो उसको सरफेस पे आने दीजिए, क्योंकि वो आपकी डीप हीलिंग के लिए सरफेस पे आई है। कोई ऐसा वूंड जो बहुत सालों से आपके अंदर है, जो आपको नहीं पता, वो सरफेस पे आएगा इसलिए कि वो हील हो सके। तो उसका सरफेस पे आना किसी के कहने से या कुछ ऐसा होना कि वो सरफेस पे आए और फिर फुली हील हो जाए हमेशा के लिए। आपका हार्ट चक्रा उस पेन से, उस मूवमेंट से, उस सिचुएशन में से, उस पर्सन से हील हो जाए फॉर एवर, तो वो ज़रूरी होता है। तो ये थी आज के लिए reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Thank you so much and have a good day. Thank you for now. Bye.